सबको मेरा प्रणाम, मेरा नाम रावुरी बदमश्री हैं, मैं कमम जिले के कोणिजरला मंडल के जटपी हेच्च सिंगरा एपालम में काम कर रही हूं, दस्वी कक्षा के चात्रों को स्वागत करती हूं, आज का पाठ है दर्ती के सवाल, अंतरिक्ष के जवाब, दूसरा भा में अब्दुल कलाम जी के बारे में जान लिये थे, पढ़ लिये थे, और उन्होंने दो प्रश्णों के उत्तर समाधान बताए थे, पहला प्रश्न हैं, बढ़ती जनसंक्या और अन्य कई प्रकार की सामाजिक समस्या, उनको सुलजाने के लिए उपाई बताए थे, उपा महिलाओं को पांच महिलाओं को जो पढ़ना लिखना नहीं जानती, उन महिलाओं को पढ़ाना चाहिए, और समाज की प्रमुक समस्याओं के बारे में भी महिलाओं को बताना चाहिए, उन समस्याओं को कैसे सामना करना चाहिए, उनके बारे में भी बता कर, आबादी को हम क से वोंके समाधान इस प्रकार बताएं हैं और दूसरा प्रश्न है बाल मजदूरी की समस्य को समाप्त करने के लिए क्या करना चाहिए तीन उपाय बताएं हैं, पहला क्या है बच्चा स्वयम अपनी पढ़ाई जारी रखने में रुची दिखाना चाहिए और दूसरा है माता पिता को सिक्षित करके और तीसरा बच्चों से काम लेने वाले मालिकों में आत्मनी अंत्रण की प्रवृत्ती का विकास करके इन तीनों से हम बाल मजदूरी की समस्या को दूर कर सकते हैं इनके साथ हमने कैला सच्चार्दी जी के बारे में भी जान चुके हैं बच्चों अब तीसरा प्रश्ण बच्चे बालक पूछ रहे हैं प्रश्ण देखिए आप वर्तमान में ब्रस्टाचार सार्वजनिक जीवन में लगबग सबीस तरों पर व्याप्त हैं चात्र समधाई सन दो हजार बीस तक बारत को ब्रस्टाचार से मुक्त कराने के लिए क्या क्या कर सकता हैं वर्तमान में ब्रस्टाचार ब्रस्टाचार शब्दिकार्द क्या है बच्चों अभी नीती अभी नीती लंच गुंडी तनम सार्वजनिक जीवन में इए उक का समाजम लो दाद अपक अन्नी स्थाइल लो कुड़ा इलांच गोंडी तनमा विनीती अनेदी भाग पेरिवोई इंदी चात्र समदाई विद्यार्द लुगां 2020 तक अब्दुलकलामजी का सपना है विजन 2020 2020 2020 दो हजार बीस तक बारत को भारत देशानी ब्रस्टाचार से मुक्त अभी नीती निंची दूरम चेटम कोसम अबिनीती लेने 2020 भारत देशानी गातायर चेटम कोसम क्या क्या कर सकता हैं क्या करना चाहिए इस प्रकर बच्चों बने अब्दुलकलामजी से प्रश्न पूछेते तब देखिये बच्चों अब्दुलकलामजी क्या समाधान दे रहे हैं सार्वजिनी की जीवन में ब्रस्टाचार उन्मूलन के लिए व्यापक आंदोलन की आवश्यकता है क्या आवश्यकता है बच्छों व्यापक आंदोलन की यानी सब मिलकर अंधरू कलिसी दीन गुरिंची आंदोलन जे आलसना उस्रम चाला उंदी यहांदोलन अपने घर और विध्यालै से ही आरंब करना होगा यहांदोलन कहा से शुरू करना है बच्छों घर और विध्यालै इन दोनों से ही शुरू करना चाहिए आरंब करना चाहिए इंटिनिंची पाटशालनिंची प्रारंभवाली युद्धम ने दि यांदोलना ने दि ब्रस्टाचार उन्मूलन में मेरी दृस्टी में केवल तीन ही तरह के लोग सहायक सिद्ध हो सकते हैं इस ब्रस्टाचार को दूर करने के लिए अब्दिल कलाम जी के दृस्टी में केवल तीन ही तरह के लोग सहायक सिद्ध हो सकते हैं वे कौन हैं कितने लोग? कितने प्रकार के लोग? तीन तरह के लोग. कौन हैं वे लोग? वे है माता, पिता और प्राधमिक विद्याले के सिख्षक. कौन कौन है बच्चा? माता, पिता और प्राधमिक विद्याले के सिख्षक. इए मुग्गुरु कुड अम्म, नान, प्राधमिक पाटशाल योक्का उपाध्जाल। इए मुग्गुरु कुड विध्यार्दुल्लो इएक अविनीती लेकुंड चिन्नपडणींचे वालनी, मंचिका नीती वन्तमंगा नैतिक विल्लुवल तोटि पेंचिनटलैते, इएक लांचकोंडिता नम्म, अविनीती ब्रस्टाचारु कुरिंची, वालनी दूरंगा उ ये तीनों बच्चों को इमांदारी और सच्चाई का पाट पड़ाते हैं, तो इसके बाद जीवन में शायद ही कोई उनको हिला पाएगा, ये दी ये तीनों बच्चों को क्या सिखाना चाहिए इमांदारी, निजाईती और सच्चाई, अन्टे इदिकूडा वकविदंग निजाईतीलांटिते निजम्माटला अट्टमू, निजाईतीगा उन्डटमू, इवन्नी कूडा चिन्नपपट निंचे तल्ली दन्रुलू, पाटशार प्राद्मक पाटशालू बाद जायलू, पिलललक नेर्बिंजिन अटलैते, वाल्डिंक जीवितमलो अट हर गर में इस तरह के आंदोलन की आवश्यकता है, इसलिए हर एक गर में इस प्रकार का आंदोलन करना जिरूरी है, सार्वजनिक जीवन में ब्रस्टाचार को मिटा सके, इस प्रकार करने से क्या होता है बच्चों? हमारे सार्वजनिक जीवन में ब्रस्टाचार को मिटा सकते हैं, आप सब यह संकल्प लेकि, आप सधैव इमांदार एवं ब्रस्टाचार मुक्त जीवन का निर्वाह करेंगे, आप सब सधैव एलप्पुडु गुडा, संकल्प करना चाहिए, प्रतिवक विध्यार्दी हमारे सार्वान ब्रस्टाचार निर्वाह करेंगे, जीवितान अला गडुप्पु थामों, आवर दूसरम केलिए आधर्षिवान बनेरहें, दूसरों के लिए इतर लकि मी मादर्शंगा उन्टामू अनि मीर अन्ता गुड़ा प्रतिग्ण चेसकू नटलाईते। सहाइक सिद्ध होते हैं माता, पिता और प्राद्मिक विध्याले के सिख्षत। ये तीनों क्या कर सकते हैं। ये तीनों बच्चों को इमानदार्या और सच्चाई का पाट पढ़ाते हैं। इमानदार्या और सच्चाई का पाट पढ़ाने से क्या होता हैं। वह जीवन में शायद कोई भी उस उन्हें, कोई भी नहीं हिला पाएगा। इसके लिए कहा से शुरू होना है आंदोलन, हर गर से शुरू होना है। इस प्रकार करने से हमारे समाज में ब्रस्टा चार कभी हमें दिकाई भी नहीं देगा। इस प्रकार हम सब भी अपने आप संकल्ब लेना चाहिए कि हम इमानदार बनेंगे और ब्रस्टा चार मुक्त जीवन बिताएंगे और दूसरों के लिए आदर्शुवान बनेंगे। इस प्रकार हमें संकल्ब भी कर लेना चाहिए बच्छों। और है और एक प्रश्ण है यहाँ पर देखे बच्छों इस चित्र में भी ब्रस्टा चार के चित्र है और दूसरा है पाटशाला में विद्यार्दियों से संकल्ब ले रहे हैं। और एक प्रश्न देखे बच्छों में बालक पूछ रहा हैं। बड़े हमेशा बच्चों को कुछ ना कुछ उपदेश देते रहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि अनुशासित रहना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कूप पड़ाई करनी चाहिए, तो कुछ लोग कहते हैं कि इमानदार बनना चाहिए, कड़ी मेहनत करनी चाहिए, आदी. वैसे तो इन बातों को पालन करना महत्वपूर्ण है किन्तु एक चात्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या है समझ भी आया बच्चों यहाँ प्रश्न बड़े हमेशा बच्चों को कुछ ना कुछ उपदेश देते रहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि आनुशासित रहना चाहिए कुछ लोग कहते हैं कूप पड़ाई करनी चाहिए भागा चदू कोवाली अन्जे पिसन कुछ बचतू उन्टार तो कुछ लोग कहते हैं कि इमानदार बनना चाहिए कौंतबंदेश बचतू उन्टार इमानदार निजाई तीगा ब्रतकाली यानी इनकौंतबंदेश बचतू कुछ चाहिए बहुत महत्वपून हैं इफ अन्नी विश्यालु गूडवक विध्यादिक चाला आवस्रमें मोदटिदी एंटिदी क्रमसिक्षन गाउन डाली, भागा चदवाली, निजायती गाउन डाली, भागा कस्ट पडाली, इफ अन्नी कूड वेक्तिक उन्डवाल्स नट्वेंटी लक्षनालू किन्तु एक चात्र के लिए सबसे महत्वपून गुण क्या है, ये सब है, लेकिन एक चात्र के लिए उका विद्यार्थी की उन्डवाल्स नट्वेंट, उका गुपगुणम ये मिटी, अनेडिगर, अब दिलकलाम उत्तर दे रहे हैं, देखिए बच्चों, एक चात्र के ल दोगुण होना चाहिए, एक चात्र के लिए सबसे महत्वपून है, उसकी अपने प्रती इमांदारी, तनकी तना पटला निजायती कलिगी उन्डाली, और दूसरों के प्रती आधर कागुण, रेंडव देंट दी, दूसरों के प्रती इतरला पटला गौरव कोंद बंदी एन जिस्तू उन्टारू, यवरन चूस्तू उन्णारू, अन्न अपटेमो निजायती इगा उन्टारू, चूडट लेद अनकुर्ण अपटू, मामुलुगा निजायती इन पक्कन पेड़तू उन्टारू अलागे, एदुरु वाल्ड मुन्देमो गौरों ब्रदर शिस्तू उन्टारू, वाल्ड लेन अपटेमो वाल्ल गुरिंची, चडुगा माटला आड़तू उन्टारू, इल्ला अन्टि पद्धती मन्चिदी कादू अपड़ मन्वेंटी, यवरन्न उन्न, लेकपोईन, एपड़ेन सरे, निजायती इगाने, उन्टाली, मन जीविताने, मन निजायती इगा, उन्चक्वाल, इमान दारी, इमान दारी, अंटे, निजायती, निजायती, अवर, दूसरोंके प्रती, आदर्का गुण, नागरिक बनाएंगे, नागरिक शब्दु में, प्रच्चे क्या है बच्चों, इक, एक गुण, इरेंडु गुणाल कूड, मिम्मननी, उक गोप्प मन्ची आदशवन्त मेन, पाउरुडू, नागरिक सिटिजन, मन्ची सिटिजन, कि मिम्मननी, तयार चेस्ताई, गुण, हमें निस्संदे आदर्शनागरिक बनाएंगे, ओके बच्चों, और एक प्रेशन है, यहाँ पर देखिए, चात्र पूछ रहे हैं, एक अंतिम प्रेशन, आखरी प्रेशन है, एक चात्र के रूप में, मैं विकसित भारत के, आपके सपन को, सपन को साकार करने की एक अंतिम प्रेशन, आखरी प्रेशन, क्या है वहुआ, एक चात्र के रूप में, मैं विकसित भारत के, आपके सपन को साकार, साकार शब्द का आविलोम शब्द है निराकार, सपन, सपना, सपन, कला, सपन नंटे कला, ओका विद्ध्यार दिगा, यह अबिर्यदी चंद अबिर्यदी बारत आदेशान की, मी कला ये देते उन्दो, कलानी साकारम जेटम कोसम, नीनू येम चे ये गलनू, विद्ध्यार दिलगा मीम येम चे आली, अनडूत नरू, ओके बच्चों, एक चात्र के रूप में, मैं विकसित भारत के, आपके स्वपन को साकार करने की दिशा में क्या कर सकता हूँ, अब्दुलकलाम जी का उत्तर देखिए बच्चों, ये बहुत इंपर्टेंड है, ध्यान में रखिए, एक चात्र होने के नाते, आप जिस कक्षा में भी पढ़ते हो, उसमें आगे बढ़ने के लिए कूप परिश्रम करें, पहला वाक्य, आ आप देखिए बच्चों, समझ ज्यान में रखिए, मस्तिश्क में रखिए, एक चात्र होने के नाते, आप जिस कक्षा में भी पढ़ते हो, उसमें आगे बढ़ने के लिए कूप परिश्रम करें, अंधलो मुंद कुवे लटं कोसम मीरू भागा कस्ठ पढ़ाली, कूप प अपने जीवन में पहले एक लक्षी बनाना चाहिए, फिर उसे प्राप्त करने के लिए आवश्यक ज्ञान और अनभव प्राप्त करें, आ ज्ञाना नि पोंदटानी कावल्स न ट्वेंटी, आप योक लक्षय में दे तो कलक्षयान न पेटको आली, आ लक्षयान न अनुभवाननी पोंदाली, आण्टे इपकुण नीनु ओक लक्षयान पेटको आली, उदियम पूटंक लेगोगानी निन डाक्टर अवाली, सायंत्रम वगानी निन डाक्टर अवाली, अला आनकुंट्वों उन्टे डाक्टर अवां कदा, दानि कावल्स न ट्वेंटी, ज्यानानी पोंदाली, अम्ते काकुंट, अनुभवाननी गूड पोंदाली, अंटे नीनी पुडु नेक्स्ट डाक्ट चादवाली एंटे, 10th क्लास तरवात, नीनी इंटरले ए ग्रूप दीसको आली, तरवात इंक नीने यला कस्टबडी, नीट परिक्षरायाली, नीटले जेंतरे एंकोस्ते नक सीटोस्तुंदी, वन्नी कुड़ प्लान चेसको आली, दनी कावल्स नट्वण्ट अनुभवान्नी, इंतमुंदु चदिविनवाल देखरिक्वेल्ली, यला चदिवारु एंटिया नेट्वण्ट अनुभवान्नी कुड़, मनां से करिंचाली, अल बढने के लिए कू परिश्णम करना चाहिए, ओके बच्चों दूसरा है, जीवन में एक लक्ष बनाना चाहिए, उस लक्ष का प्राप्त करने के लिए आवश्य ज्ञान और अनुभव प्राप्त करना चाहिए, और बाद में देखिए, बाधावं से लड़ते हुए, उन अन्तेथ अप्पा नाके अन्नी कस्टाल उन्ने इन इन चाला पेदवाणनी, नाके एटवण्टी सदुपायाली लेवू, अंधुवल्ल नी चदुको लेकपयानू, अंधुवल्ल नी ने एधगलेकपयानू, इला अन्त वन्नी कूड मनमू पेट्ट को कूड़दू, इल देशानिकी रास्टपतिका गूड़ा इयारू अनी इन पेदवाण्यनेसी अकड़े आगी पोलेद गदा इन्त उन्नतंग उन्नत अस्तानम वरके इदिगारू कावटी नाके कस्टाल उन्नाई भादल उन्नाई निंचादवले उन्नू अनी एपड़ू कूड मने एक लक्षयान की दूरंगा उन्ड़ कूड़तू बादावों से लड़ते हुए उन्न पर विजे प्राप्ति करें ओके बच्चा और निरंतर प्रयत्न शील रहते हुए सबसे बढ़िया काम कान्ने की ओर बढ़ते रहे निरंतर प्रयत्न शील एपड़ू कूड़ उकसारी विजेवं लभिन्चक बोच्चु अईना पड़ की कोड़ मनम एपड़ू कूड़ प्रयत्निस्तुने उन्डाली और सबसे बढ़िया काम बढ़िया गोपपपणलो इसका विलोम शब्द है घटिया काम करने की ओर बढ़ते रहे उन्नत काम करने के लिए आगे बढ़ते रहना चाहिए सबसे बढ़िया काम करने के बढ़ते रहे सथ ॏ नईतिक मुल्यों को भी ग्रहन करेए हमारे साथ-साथ क्या होना चाहिए हमारे साथ नईतिक मुल्यों भी होना चाहिए नईतिक दुवर्भach every Hai बूल्य नीती प्लसीक नैतिक यानि नैतिक विल्लुवलू अन्नितनी कुड़ मनू नेच को वाली। चात्रों को हमेशा परिश्रमी बनने का प्रयास करना चाहिए। सुवीधावुम से वनचित बच्चों को पडाने का काम करे चुटीयों के दिनों में चात्र गरीब और सुवीधावुम से पेद़ पिल्ल लकी सुवीधावुम से वनचित 20 सौ कर याली लेन 20 पिल्ललने 241 चटावं कोशं चदिवींच टनला आंटिपी चेस्थूंडाले पुडू चुट्टियों के दिनों में सेलवर ओचुल्लो ओके बच्चु आवरू इसे अपने जीवन में एक उद्धेश के रूप में ले एदो एवरो चेप्टारू वेल्लामू ऊर्केने चदिवींच आमू वच्चामानी काकुणडा दिनी ओक मंची उद्धेशन लाग स्वीकरिंची प्रती सारी गुड सेलवल्लो वेल्ली इला आंटि पेदवाल लकी सावकर्यालो लेने ट्वेंटवाल लकी मने का चदू नी चपड़ू चपड़ू वळक ज्ञाना नंदी चटनला आंटिवीं चेयाली चात्र अधिक से अधिक पाउदे लगाए और क्या करना चाहिए बच्छा अधिक से अधिक पाउदे लगाना चाहिए पाउदे लगाने से क्या होता है परियावरण में इससे परियावरण को संतलिन बने रहने में सहायता मिलेगी इसलिए प्रदूशन की समस्याओं को दूर करने के लिए क्या आज करना चाहिए बच्चों? हर एक चात्र अधिक से आधिक पौदे लगाना चाहिए इससे क्या होता है परियावरण में संतिलन बना रहता है हमारे कार्य न केवल हमको बलकि हमारे रास्ट को भी विकास और सम्रुद्धी के पद पर ले जाएंगे ये पूरे काम जो हमारे अब्दिल कलाम जी ने बताए है एक पूरे काम हमें ही नहीं पूरे हमारे रास्ट को भ विकास और सम्वृद्धी के पध पर ले जायेंगे मनानेक आकुंट बन देशान गुड़ा बिवृद्ध पदन लोगी अड़ पिस्ताई आलो चनलन्नी कुड़ा अवर एक बार देखिए बच्छों इस पेरा में इस अनुच्चेद में पाला है चात्र होने के नाते जिस कक्षा में भी पढ़ते हो उस कक्षा में आगे पढ़ने के लिए कूप परिश्रम करना चाहिए जीवन में एक लक्ष बना कर उस लक्ष के प्राप्त के लिए आवशे ज्ञाना और अनवव प्राप्त करना चाहिए बादावं से लड़ते हुए विजय प्राप्त करना चाहिए निरंतर प्रयत्न शील रहना चाहिए बढ़िया काम करना चाहिए और नैतिक मूल्यों को भी ग्रहन करना है चात्रों को अमेशा परिष्टमी बनना चाहिए चुटियों के दिनों में गरीब और सुधावं से वंचित बच्चों को पढ़ाना चाहिए और क्या करना चाहिए अधिक से अधिक पोदें लगाना चाहिए बच्चों ये पूरे काम जो है हमको ही नहीं हमारे रास्ट को भी विकास और सम्रुद्धी के पदबर ले जाएंगे साबार हम होंगे कामियाव एपीजे अब दिलकला ओके बच्चा नीचे दो प्रेशने हैं देखे निरक्षरों का साक्षर बनाने के लिए सरकार द्वारा क्या क्या कदम उठाए जा रहे हैं उठाए जा रहे हैं हमारे सरकार क्या कर रही है निरक्षरों का साक्षर बनाने के लिए बारतिय समसद ने भी संभीधान संशोधन 2002 के माध्यम से 6-14 वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा पाने के लिए अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में कोशित कर दिया इसके अंतरगत निश्चुलक शिक्षा, पाउस्टिक बोजन, बालिका शिक्षा, पेजल की सुविधा, खेल सामाग्री, खेल का मैदान, पोशाक, निश्चुलक पाच्व पुस्तकेम और विविद प्रकार की सुविधाये प्रोचाहन आधि दिये जा रहे हैं ओके न बच्चों, ये पूरे हमारे सरकार ने निरक्षरों को साक्षर बनाने के लिए कर रहे हैं और एक प्रश्ण है, एक चात्र में काउन काउन से महत्वपुन गुन होने चाहिए एक चात्र में क्याउन से गुन होना चाहिए बच्चों एक चात्र में अपने प्रती इमानदारिय और दूसरों के प्रती आधर का गुन होना चाहिए अनिशा सित रहना चाहिए, कूप पड़ाई करना चाहिए और हैं इमानदार बनना चाहिए ओके बच्छों यहाँ देखिए बच्चे पवदे लगा रहे हैं और पाटशाला भी हैं देखिए बच्छों नाइति कमूल्य, धैरिय, जिम्मेदारी समझ में आए ना बच्छों, ओके यहाँ देखिए दमिसेल वोमन आफ इंडिया दमिसेल वोमन आफ इंडिया काउन है वहाँ, टेसी तामस काउन है, वह महान महिला टेसी तामस जी अब इनके बारे में हम जानेंगे बच्छों यहाँ आपके किताब में भी है ना यहाँ चित्र देखिए वच्छों पहले टेसी तामस जी के बारे में जानेंगे यहाँ पर देखिए 2012 में इन्हें प्रतिष्टित लाल बहदुर शास्त्री रास्त्री पुरस्कार से नमा जा गया अयह पुरस्कार मिसाइल तकनीक के ख्षेद्र में भारत को आत्मनिर्बर बनाने के उनके उलेख ने योगदान के लिए दिया जाता है डाक्टर टेसी तामस को 2019 में आई आई टी कानपूर और 2018 में करनाटक केंद्री विश्व विध्यालाय ने डाक्टर ओफ साइंस की मानद डिग्री बेंट की है ओके बच्चों ए है हमारे एपीजे अब्दिलकलाम जी के शिश्या ठेसी तामस हमें गर्व है इस महिला पर क्योंकि उन्होंने पुर्षों के समान रक्षन डियाडियो में डायरेक्टर के रूप में काम किये हैं और हमारे अब्दिलकलाम जी के साथ भी उन्होंने काम किये हैं इसलिए अब्दिलकलाम जी को वह अपना गुरु मानती हैं वे अपना गुरु मानती हैं यहां देखिए बच्छों तेसिता मसजी का साक्षतकार इंडिया टुडे सापताहिक पत्रिका के एक साक्षतकार करता ने साक्षतकार लिया था पहले देखिए वह कैसे मिला तेसिता मसजी के यहां पर दिया गया है बड़ी मुश्किल से मुझे तेसिता मसजी का साक्षतकार करने का मौका मिला था बड़ी मुश्किल से चाला कस्टंगा किसका साक्षतकार लेने के लिए गए वे तेसिता मसजी का साक्षतकार लेने के लि मैं सुभा सुभा ही हैदराबाद के डिफेंस्ट वार्टर्स में स्थित उनके घर पहुंच गई ही ओके यहां यापर मैं सुभा सुभा ही सुभा सुभा याने जल्दी जल्दी सबे रे ही सुबाव का शब्द का अर्ध क्या है उदैयानने सबे रेही उदैयानने निनु हैद्रवाद लोने डिफेन्स क्वार्टर्स लो उन्ना 20 वारी इंटिके इल्लानु अन चप्तुनार इकड साक्षात्कार कात्ता यवरायते उन्नार तानु चप्तुनार नमाटा उदे यनन ने टेसी तामसगार यह का इंटर्यूँ को समने सी यह लेड़ दा रहे त़ने कड़ूं नारू वो यह कहा पर है है हाइदरावाद के डिफेन्सक्वार्टरस में डियाडी वो मालूम है ना बच्चों आपको हैदराबाद में हैं डिफेंस डियाडी वो का मतलब है डिफेंस रिसेर्च एंड डेवलपमेंट और्गनेजेशन क्या है बच्चों डिफेंस रिसेर्च एंड डेवलपमेंट और्गनेजेशन हिंदी में क्या बोलते हैं रक्ष हमारे तेशिता मस्जीर आते हैं, उनके पास है, साक्षादकार के लिए पहुंच गई थे वो लोग, देखिये यहाँ घर में देखा तो पुरसकारों और संमानों का बंडार पड़ा था, घर में क्या है बच्छा, पुरस्कारों और सम्मानों पुरस्कारों बोले तो सन्मान बोले तो क्या है दोनों का एकी अर्द निकलता है पिर्भी देखिए सम्मान बोले तो सन्मानमू पुरस्कार आलू बहुमान आलू का बंडार बंडार पडाता अंटे चाला नहीं उन्माटवाले इनलो चाला पुरसकार आलू, सन्मान आलू, मेडम गर्ग जेस नए अननी कोडा कड़ो उन्ने। किन्तु इसमें भी विशेशता हाति वाला स्मारक। इन सबी में जो पुरसकार है, उन्य पुरसकारों में से श्पेशल एक चिहन है वहां पर हाती वाला समारक, går को हाती। आपको मालूम है अलिफंट। जो उन्हें entrar उनके इंजिनियरिंग की पढ़ाय के समय कालेज की वोर से दिया गया था। उन्हें कब दिया गया था उस स्मारक चिहन को जब टेसिता मस्जी इंजिनीरिंग पढ़ते थे पढ़ती तब उन्हें यह वो चिहन दिया था कालेज की वोर से इसलिए उसे बहुत पसंद है वह उनकी सिक्षा दिक्षा केरल स्थित अलपपुजा में हुई प्रांत है उस प्रांत में टेसिता मस्जी का सिक्ष पढ़ाई चला वही पर अकडे चदू कुन्नार केरल लोनी अलपपुजा नेटटवणड प्रांत नल चदू कुन्नारू यही पर उनका जन्मु भी अलपपुजा में ही हुआ ता रक्षा अनसंधान और विज्ञान को पुरुषों का क्षेत्र माना जाता था पहले क्या समस्तेते रक्षनकार्य जो है हमारे देश के जो रक्षनकार्य है वो पूरा पुरुषों का है इस्त्रियों के लिए नहीं है इस प्रकार सोचतेते इसी विज्ञान भी और विज्ञान को भी पुरुषों का क्षेत्र माना जाता था मगा टेसी जी ने अपने मेहनत लगन और दुड़ निच्छे से इसक शेत्र में मेहनत की लेकिन टेसी जी ने क्या किया अपने मेहनत से मेहनत का अद्ध है श्रमा लगन लगन और दुड़ निच्छे पट्टु दलतोटी इसक शेत्र में मेहनत की इक शेत्रनलो चाला श्रम अभिरुदलो को चरू. निरंतर श्रम से टेसी जी रक्षा अनसंधान और विकास संगटन DRDO के अगनी पांच कारिक्रम की निर्देशक बनी. इस प्रकार तनयोका निरंतर श्रम तोटी टेसी तामजी रक्षान संधान और विकास संगटन मैं पहले ही बोल चुकिते आपको DRDO Defense Research and Development Organization के अगनी पांच कारिक्रम की निर्देशक कार्द हैं डाइरेक्टर बनी. उन्होंने देश के किसी मिजाइल प्रोजेक्ट की पाहली महिला प्रमुक बनने का गवरोव प्राप्त किया. चेलिए, उनी ही से उनके बारे में जानते हैं, क्या उत्तर देंगे उनके बारे में हम, बाद में तीसरी बाग में हम जानेंगे यहाँ देखें एक अवार्ड भी ले रहे हैं और यहाँ व्याकर नाम्ष भी हैं कटिन शब्द और अर्द हैं संधी विच्चेद हैं और उपसर्ग प्रत्याई और ग्रुह कार्य भी हैं ब्रस्टाचार उन्मूलन में पाटशाला का क्या महत्व हैं ब्रस्टाचार उन्मूलन के लिए पाटशाला का क्या महत्व है ब्रस्टाचार इमय अन्दार से रहना चाहिए ब्रस्टाचार को दूर रखना चाहिए और सच्चाई ये पूरा स्कूल में ही पढ़ाएंगे तो शायद बच्चा बच्पन से ही इमानदार से बढ़ा होगा इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रस्टूचर उन मौलन में पाडशाला का बहुत महत्व हैं कलाम जी सद्गुण संपन हैं आप उन में किस गुण का पालन करना चाते हैं आप ही अपने विचार लिखिये बच्चों यहां पर बारत को ब्रस्टाचार से मुक्त कराने में चात्रों का क्या महत्व हो सकता हैं इन तीन प्रश्णों के उत्तर भी आप लिख लीजिए बच्चों अगली सत्र में हम मिलेंगे धन्यवाद बच्चों